हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम english का पेपर के यहाँ पूरा हल देखेंगे और यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका पूरा हल आपको बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जो मैक्सिमम नंबर रहेगा आपका सत्तर नंबर का रहेगा, ठीक है। आपको जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा पेपर को हल करने के लिए। फ्रेंड्स, जनरल इंस्ट्रक्शन आपको जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको जो पंद्रह मिनट मिलेगा फ्रेंड्स, आपको पेपर पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपको जो है पूरा ऑल क्वेश्चन कंपलसरी सभी क्वेश्चन को हल करना आपको ज़रूरी है। फ्रेंड्स, इसमें से आपको पार्ट ए और पार्ट बी में दो भाग में बटा है english का पेपर, और इसमें से बीस नंबर का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा जिसका प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपको जो आपका जो read the question wise instruction and mark your answer, जो आपको ये मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन है आपको ओ एम आर सीट पर करना है, ठीक है फ्रेंड्स। आप जो पार्ट बी है फ्रेंड्स आपका डिस्क्रिप्टिव रहेगा, जिसमें वर्णनात्मक आपको पूरा उसका हल लिखना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए पार्ट बी, पार्ट ए के सभी क्वेश्चन को देखते हैं और उसका हल आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये पार्ट ए है। पार्ट ए में पहले आपका पैसेज आएगा, ठीक है। इसको केयरफुली पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका आंसर देना है। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे हल किया जाता है आपको बताते हैं। फ्रेंड्स, पहले आप इसका पैराग्राफ जो पैसेज देता है इसको मत पढ़िएगा। पहले आप क्या कीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम के समय पहले क्वेश्चन को पढ़िएगा, क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, फिर उसके बाद पैराग्राफ में उसका आंसर खोजना है आपको। देखिए फ्रेंड्स, आपका जो पहला नंबर का क्वेश्चन रहेगा कि we are unable to hear a sound if. देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें आप पढ़िएगा और देखिएगा साउंड कहाँ पे लिखा है। देखिए फ्रेंड्स, इसका मतलब है कि we are unable to hear a sound, यानी कि एक साउंड सुनने के लिए अनेबल है, यानी कि हमें वो साउंड कब सुनाई नहीं देता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेन वर्ड ये है कि साउंड। अब इस पैराग्राफ को पढ़िएगा, पढ़ने के बाद देखिएगा साउंड कहाँ पे लिखा है। <clears throat> सॉरी दोस्तों, देखिए साउंड यहाँ पे लिखा है तो साउंड के ऊपर ही इसका आंसर मिलेगा या नीचे, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ से पढ़ के बताते हैं कि when very low in pitch we do not hear it, ठीक है। हमें जब लो, वेरी लो पिच होता माने वेरी लो साउंड होता है तो हमें सुनाई नहीं देता है स्पष्ट रूप से। When very high, very high जो साउंड होगा वो भी हमें स्पष्ट रूप से सुनाई नहीं देगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको है ऑप्शन पढ़िए कि it is low, it is too high, फिर दिया इट इज़ टू नॉइजी, और ऑप्शन है ए और बी। तो फ्रेंड्स देखिए अभी आप यहाँ पढ़े हैं वेरी लो, ठीक है, देखिए वेरी लो भी है, फिर इसके बाद है वेरी हाई, ये दोनों आपका जो साउंड होगा स्पष्ट रूप से सुनाई नहीं देता है। यहाँ पे इसका सही जवाब ए भी होगा, बी का बी भी होगा। तो इसका देखिए लिखा है बोथ ए एंड बी, तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह पैराग्राफ को पढ़ के ही इसका आंसर देना है और इसका जवाब आंसर आपको इस पैराग्राफ में ही मिल जाता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। दूसरा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि the two extremes are alike, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ यदि आपको एलाइक का मतलब पता है तो आप आंसर तुरंत दे सकते हैं। पूछ रहा है कि the two extremes are alike means, मतलब कि इसका द टू एक्सट्रीम एलाइक का अर्थ क्या है, ठीक है। ये ऑप्शन दिया है, इसमें से कौन सा सही होगा। देखिए फ्रेंड्स एलाइक का मतलब होता है सेम, ठीक है। अब इसमें से देखिएगा, आप इसको ट्रिक से अपने दिमाग से ही लगा सकते हैं। यदि ऑप्शन को सही से पढ़ेंगे आप तो तुरंत इसका आंसर बता देंगे। देखिए ऑप्शन पढ़ के बताते हैं, extreme positive is better than extreme negative, यानी कहने का मतलब है कि जो एक्सट्रीम पॉजिटिव है एक्सट्रीम निगेटिव से अच्छा माना जाता है, ठीक है। फिर इसमें करें excess of anything is not good, अच्छा नहीं है। We get almost the same result in both the situation, यानी दोनों सिचुएशन में जो रिजल्ट मिलता है सेम मिलता है, ठीक है। अब यहाँ ऑल ऑफ द एबव, देखिए फ्रेंड्स एल आई का मतलब यदि आपको पता है सेम तो यहाँ तुरंत सेम मिलेगा, तो यहाँ से अब इसका सही जवाब सी लगा देंगे, ठीक है। ये पैराग्राफ से ही इसका पैसेज से ही इसका आंसर देना है आपको, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स तीसरे नंबर का जो सवाल है आपके सामने, which word in the passage in opposite of slow, slow का अपोजिट क्या होगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स स्लो मतलब होता है धीमा, तो धीमा का अपोजिट क्या होगा, फास्ट, तेज होगा। यहाँ पे देखिए पढ़िए आप, resist, rapid, lazy, strike. Lazy माने सुस्त होता है फ्रेंड्स। देखिए आप रैपिड नाम सुने होंगे, रैपिड माने क्या होता है, तेज। तो स्लो का अपोजिट क्या होगा फ्रेंड्स, रैपिड। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका बी। तो फ्रेंड्स जिस प्रकार से प्रश्न पूछे गए यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। देखिए यहाँ पैसेज से आपका तीन क्वेश्चन पूछेगा, फिर अब इसके बाद आप चार से लेके आठ तक choose the correct option to answer the following, यहाँ पे क्वेश्चन दिया है और यहाँ पे इसका ऑप्शन दिया है, इसी में से इसका आंसर आपको लिखना है। पहला है कि I there with my parents, देखिए यहाँ पे आपका क्या है कि वर्ब नहीं है, ठीक है। यदि यहाँ पे वर्ब देखें will go, went, had gone, तो इन तीनों में से कोई भी यहाँ भरेंगे तो आपका आंसर सही होगा। जैसे आपका विल गो भरेंगे तो मेरे आ, आई, देखिए I will go there with my parents, मैं अपने माता पिता के साथ जाऊंगा, हो सकता है। वेंट भी भर सकते हैं, हैड गॉन भी, यानी तीनों यहाँ से ऑप्शन में भरा जा सकता है और सही होगा। इसका सही जवाब होगा all A B and C are correct, correct. तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, डी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला नंबर का सवाल है आपका पांचवा नंबर का कि if you want to know about new things you are, आपको इसका एक वर्ड में आंसर बताना है, आपका ऑप्शन दिया है। देखिए फ्रेंड्स इसका मतलब है कि यदि तुम किसी न्यू नया चीज़ के बारे में जानना चाहते हो तो उसे कहते हैं, क्या कहेंगे? देखिए कॉशियस लिखा है। देखिए फ्रेंड्स, जब आप किसी मोड़ पे जाते हैं या कहाँ कहीं भी फैक्ट्री वैक्ट्री होता है तो वहाँ पर डेंजर का इस, इस तरह लिखा होता है, इसमें ये चीज़ लिखा होता है कॉशियस, मतलब सावधानी के बारे में बताता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए यहाँ केयरलेस होता है। केयरलेस का मतलब होता है कि लापरवाह होता है। ठीक है, तो ये इसका तो हो नहीं सकता है और सावधानी तो हो नहीं सकता है। किसी चीज़ के बारे में जानना आपके लिए क्या होता है, क्यूरियस कहलाता है। इसका सही जवाब क्या होगा, डी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी वाला होगा। क्यूरियस मतलब होता है न्यू, नए चीज़ों के बारे में, नए वस्तुओं के बारे में जानना ही क्यूरियस कहलाता है। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने छठा नंबर का सवाल है कि rearrange the following word clusters to make a meaningful sentences. देखिए फ्रेंड्स, इस तरह आपको अलग-अलग वर्ड करके दिया है और इसको आपको एक अरेंज में लगाना है। देखिए फ्रेंड्स, इसका एक ट्रिक होता है, आपको पता ही होगा कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है, सब्जेक्ट के बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना होता है, फिर इसके बाद मेन वर्ब होता है, क्या होता है मेन वर्ब, फिर उसके बाद आपको क्या होता है ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, इसी क्रम में आपको इसमें लगाना है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको आप ऑप्शन से हल कीजिएगा। माई टॉयज जो होता है, ये आपके टॉयज जो होता है ऑब्जेक्ट के रूप में होता है, तो स्टार्टिंग में तो आएगा ना, आपको सब्जेक्ट चाहिए। ब्रदर है तो देखिए माई दिया है तो ब्रदर नहीं होगा, माई ब्रदर होगा। ठीक है, तो इसका ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है my brother loves to share his toys, मेरा भाई अपने खिलौने को शेयर करने में प्यार करता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी होगा। और देखिए यहाँ पर टू शेयर रह दिए है तो आपका सब्जेक्ट है नहीं, इसलिए ये वाला अभी ऑप्शन आपका सही नहीं हो सकता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, सी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सातवां नंबर का सवाल है कि which of the following words in misspelled, यानी कि इसमें से आपको बताना है कि इसमें से स्पेलिंग कौन सा गलत है। ठीक है, स्पेलिंग इसमें से देखना है। यहाँ अबंडेंस देखेंगे, अटेंडेंस देखिए, अटेंडेंस का स्पेलिंग सही है। एक्सेप्टेंस देखेंगे तो इसका भी स्पेलिंग सही है। एक्वाटेंस देखेंगे, देखिए A N C N C E N C आ रहा है, लेकिन ई एन सी यहाँ पे ए रहा होता तो ये भी सही होता। तो इसका मतलब ये वाला आपका क्या होगा, मिस स्पेल्ड है, मतलब स्पेलिंग इसमें सही नहीं है, माने कि मिस स्पेल्ड है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका सही जवाब क्या होगा, सातवां का ए वाला होगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि ही जम्प्ड, खाली स्थान है, the well to save the drawing drawing girl. इसका मतलब वो क्या होता है कि वह लड़की को बचाने के लिए कुएं में कूदा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आप जब ऑप्शन को देखेंगे तो यहाँ पे फ्रॉम मतलब से होता था, ये तो हो नहीं सकता, यहाँ पे एट माने पर होता था, ये भी यहाँ पे नहीं भरा जा सकता। अब देखिए फ्रेंड्स, इन माने भी में होता है, इन टू माने भी में होता है, इन दोनों में से कोई एक भरा जा सकता है इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको बता दें कि जब कोई वस्तु अंदर से बाहर, बा सॉरी दोस्तों, बाहर से अंदर प्रवेश करता है तो वहाँ पे आप क्या लगाते हैं, इनटू लगाते हैं। यानी कि आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, जब कोई गतिशील वस्तु जो होता है एक स्थान दूसरे स्थान जाता है तो वहाँ पे क्या लगता है, में लगता है, में का english क्या लगता है, इनटू लगता है। ठीक है, यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, बी होगा, ठीक है। जैसे आप लोग हमेशा बोलते होंगे into the room, into the room, यानी कि बाहर से क्या हो रहा है, व्यक्ति अंदर जब प्रवेश करता है तो वहाँ पे क्या लगता है आपका, इनटू लगता है, ठीक है फ्रेंड्स। जिसका सही जवाब आपका क्या होगा, बी ऑप्शन सही होगा। आपके सामने अब देखिए अगला पैसेज आ गया। अब इस पैसेज को ध्यान से पढ़ना है और इस पैसेज को पढ़ के आपको इसका आंसर देना है, ठीक है। इसमें नौ से लेके दस तक ये है, ठीक है, इस पैसेज पे आंसर है। देखिए फ्रेंड, जब इस पैसेज को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद देखिए आपको सीधे यहाँ पे बताते हैं नौवां नंबर का, इन अन्नेज पोयम, यानी कि जो अन्य का, अन्य का जो पोयम है, the duckling and father Swan symbolised, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब अन्नेज का जो पोयम है उसमें किसको सिंबलाइज किया गया है, डकलिंग और फा, फादर स्वयं के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए आप इस पैराग्राफ को पढ़िएगा तो इसमें अन्य और मिस मिस्टर किसिंग की बात की गई है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जब देखेंगे तो मिस्टर किसिंग है और क्या है आपका यहाँ पे आपका अन्य शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इसमें इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर आपको इसी पोय इसी पैसेज में मिल जाएगा, ठीक है। आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स आपका अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का कि मिस्टर जो किसिंग हैड असाइन अन्य एक्स्ट्रा होमवर्क ईयरलियर विकास। अब देखिए फ्रेंड्स ईयरलियर विकास इस ऑप्शन को पहले पढ़ लीजिएगा, ही हेटेड हर, मतलब कहने का मतलब इसका है फ्रेंड्स ना कि मिस्टर किसिंग जो थे वो ज़्यादा एक्स्ट्रा होमवर्क अन्य के क्यों दिए, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे पैराग्राफ जब देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पैराग्राफ में आपको मिल जाएगा कि have not been assigned my extra homework, किस लिए दिए थे, अलाउड कर, अलाउड यानी कि ज़्यादा शोरगुल करती थी वो, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे जब ऑप्शन देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आप कि यहाँ पे है कि हेटेड हर, वो उसे घृणा करते थे, ठीक है। अन्य वाज पुअर इन मैथ में, यानी मैथ में वो क्या थी, पुअर थी, कमज़ोर थी, ठीक है। अन्य हैड मिसबिहेवियर विथ हिम, अन्य उसके साथ मिसबिहेवियर करती थी। अन्य talk too much in class, class में बहुत ज़्यादा बातें या शोरगुल किया करती थी, इसलिए उसे क्या मिलता था, एक्स्ट्रा होमवर्क मिलता था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि since then I have been allowed, allowed मतलब था, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रकार से इसमें से पैराग्राफ में आप इसका देख के उसी में से आंसर आप लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका अगला नंबर का क्वेश्चन है कि choose the correct option to answer the following question, यानी इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दिया है, इसमें से कौन सा यहाँ पे सही होगा। देखिए यहाँ पे लिखा है Mandela passed years in jail, यानी कि मंडेला जेल में कितने वर्ष तक बिताई थी। तो फ्रेंड्स देखिए twenty seven years, thirty two, thirty या ट्वेंटी नाइन। तो फ्रेंड्स जो मंडेला थी जेल में आपका कितने वर्षों तक बिताया था, ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ट्वेंटी सेवन, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का बारह नंबर का सवाल है, Mahseer is a found in Coorg, यानी महासीर जो था, महासीर कुर्ग में क्या पाया, ठीक है, कुर्ग में क्या पाया। ऑप्शन है कि a large fresh water fish, यानी कि एक मतलब बड़ा सा, अ, स्वच्छ और मछली पाया था, फ्रेश वाटर फिश पाया था, ठीक है। A small fresh water creature, creature, यानी कि छोटा सा ये फ्री छोटा सा फ्रेशर क्रिएचर पाया था। Small brackish water fish, the large, देखिए फ्रेंड्स ब्रैकिश वाटर क्रिएचर। तो देखिए फ्रेंड्स जब आप पढ़े होंगे इसको तो आपको पता होगा कि महासीर जो था एक कुर्ग में एक लार्ज फ्रे-, फ्रेश वाटर पाया, फिश पाया था, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए होगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि bus conductor was a man, यानी बस कंडक्टर कैसा आदमी था, यानी कैसा था, रूड था या जॉली था या सेल्फिश था या स्ट्रेंजर था। तो जो फ्रेश बस कंडक्टर था ये एक जॉली मैन था, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या होगा, बी वाला सही होगा, जॉली मैन था, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस कंडक्टर कैसा था, ये एक जॉली मैन था, ठीक है। आप ये आपकी किताब से है सर, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे, read the given extract and choose the correct option to answer the following question, यानी कि इसको पढ़ना, इसके बाद इसका आंसर देना है। देखिए फ्रेंड्स इसको पहले आपको हिंदी थोड़ा सा बता देते हैं जिससे आप आंसर आसानी से निकाल सकते हैं। Don't bite your nails Amanda, Amanda अपने नाखूनों को नहीं काटती थी, ठीक है। फिर don't hunch your shoulders Amanda, Amanda अपने शोल्डर को झुका के नहीं चलती थी, ठीक है। Stop that slouching and sit up straight Amanda, Amanda को सीधे बैठने की सलाह दी जाती थी। तो देखिए ये जो बात अमांडा के बारे में, तो उसकी माता उसको सलाह देती थी कि अमांडा को अपने नाखून काटने चाहिए, ठीक है। अमांडा शोल्डर को अपने कंधे को झुका के नहीं चलना चाहिए, ठीक है। फिर अमांडा जो थे कि अमांडा को सीधे बैठने की सलाह दी जाती थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सब बातें कौन कहता था, तो उसकी माता कहती थी, ठीक है। तो चलिए अब ऑप्शन देखते हैं कि who is the speaker in the above lines, यानी कि यहाँ पे कहा गया है कि कौन इस लाइन में स्पीकर, यानी कौन ये बोल रहा है अमांडा को, अमांडा कौन बोल रहा है, तो फ्रेंड्स उसकी माता बोल रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या होगा, ही हर पेरेंट्स, यानी कि उसकी माता या उसके पेरेंट्स बोल रहे थे अमांडा को यह बातें, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पंद्रहवां नंबर का सवाल है कि the speaker is speaking like his because, ठीक है। स्पीकर जो होता है किसके बारे में कर रहे हैं, देखिए Amanda is an early girl, ठीक है, अनरूली गर्ल, ठीक है। Amanda remains untidy, instruction can make Amanda behave better, he wants to scold Amanda, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इंस्ट्रक्शन दिया जाता था ना, यानी जो उसकी माता थी अमांडा को क्या दिया, एक इंस्ट्रक्शन, माने उसके जो पेरेंट्स थे उससे क्या देते थे, एक एक इंस्ट्रक्शन दे रहे थे ना, तो इसलिए instruction can make Amanda behave better, यानी कि उसका जो बिहेवियर था अच्छे बनाने के लिए उसको क्या दिया जाता था, एक इंस्ट्रक्शन उसके पेरेंट्स देते थे। तो यही कह रहा है कि speaker is speaking like his this because, क्यों देते थे, तो इसको एक इंस्ट्रक्शन देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा, सी होगा। आपके सामने अगला नंबर का है, देखिए friends, choose the correct option to answer the following question, यानी कि इसमें निम्नलिखित में से क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। देखिए यहाँ पे है कि it was a temptation to keep Tricki on as a permanent guest because, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि जो ट्रिकी थी, ठीक है, ट्रिकी को परमानेंट रखने की बात क्यों कहते थे, ठीक है, जैसे यहाँ पे कि Mrs Pumphrey did not want to Tricki back, यानी ट्रिकी वापस ना जाए इसके लिए कहते थे। ठीक है, Tricki did not create problem, यानी कि जो ट्रिकी थी कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती थी इसके लिए। Tricki was not recovering fast, या ट्रिकी जो होता है फास्ट रिकवर नहीं करती थी इसके लिए। या Mrs Pumphrey sent a lot of eatable that the doctor enjoyed, यानी कि मिसेज पंफ्रेज थे वो क्या करते, खाने वाने की व्यवस्था अच्छे से भेजते थे, इसलिए डॉक्टर वहाँ पर क्या थे, सभी खुश थे। ठीक है, तो इसका आप पढ़े होंगे फ्रेंड्स अपने बुक में सभी लेसन, तो इसमें से उसका सही जवाब क्या होगा, डी होगा। ठीक है, यानी कि मिसेज पंफ्रेज को जो खाना वाना थे, ईटेबल भोजन वोजन था भेजती थी, और जिससे डॉक्टर उसको खाते थे तो खुश रहते थे, इसीलिए उसको चाहते थे कि वो यहाँ से परमानेंट हो जाए। ठीक है, कहीं पे जाए ना, परमानेंट यहीं पे रहे। इसका अर्थ ये है, इसके हिसाब से इसका जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका सत्रह नंबर का सवाल है कि अनिल टाट हरि सिंह, यानी अनिल हरि सिंह को क्या सिखाता था। देखिए कुक एंड राइट, यानी खाना बनाना और राइट लिखना। Cook write and add number, यानी कि उसको क्या भोजन बनाना, लिखना और संख्याओं को जोड़ना सिखाता था। राइट सिर्फ लिखना, कुक खाली भोजन बनाना और ऐड नंबर्स संख्याओं को जोड़ना। देखिए फ्रेंड्स, जो अनिल था वो हरी सिंह को सिखाता था भोजन बनाना, साथ में उसको लिखना और संख्याओं को जोड़ना बताता था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको यह स्पष्ट रूप से समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अठारहवां नंबर का, the book gifted to Ebright by his mother, यानी कि हिज मदर उसके, उसकी माता के द्वारा कौन सी बुक उसको गिफ्ट में दिया गया था। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, इसको तो डायरेक्ट आपको याद रखना पड़ेगा कि उसकी माता जो होते हैं, माता उसकी मदर जो थी उसे कौन सी बुक गिफ्ट में दी थी, तो उस बुक का नाम था ट्रेवेल्स ऑफ मोनार्क यक्स। ठीक है, इस बुक का नाम क्या था, the travels of monarch X था। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि which of the following combination describes Matilda, Matilda. ठीक है, माटिल्डा के डिस्क माटिल्डा को कम्बिनेशन के लिए कौन सा डिस्क्राइब सही है, जो यहाँ पे दिया है कि कौन सा इसमें से माटिल्डा के कम्बिनेशन के लिए डिस्क्राइब सही है। वो रिच थी, तो फ्रेंड्स जब आप इस लेसन पढ़े होंगे तो इसमें वो रिच नहीं थी, ठीक है। तो जब रिच वाला ऑप्शन है तो इसको तो आप काट, काट दीजिए। देखिए friends, ambience middle class satisfied थी नहीं, देखिए वो फैशनेबल थी, एम बी एम्बिटियस थी, मिडिल क्लास की थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, इसका सही जवाब होगा बी, ठीक है। तो चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बीसवां नंबर का है कि Bholi was sent to school, यानी कि भोली को स्कूल क्यों भेजा गया, क्योंकि मानी भोली को स्कूल यानी भोली वाला चैप्टर आप लेसन पढ़े होंगे फ्रेंड्स, इसका आंसर तुरंत आप दे देंगे कि भोली को स्कूल क्यों भेजा गया था, क्योंकि her father felt complaint to do so, उसके प्रति उसे कंप्लेंट मिलती थी, ठीक है। Her mother wanted her to get educated, यानी उसकी माता उसे एजुकेटेड कराना चाहती थी। Everybody else sent his daughters to school, प्रत्येक व्यक्ति <clears throat> उसके उसको स्कूल भेजना चाहते थे। It was necessary for her marriage, उसके शादी के लिए उसे स्कूल जाना जरूरी था। तो फ्रेंड्स देखिए, जो भोली को स्कूल भेजा गया था तो her father felt complaint to do so, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, उसके प्रति कंप्लीट, कंप्लीट थे, ठीक है, माने कि उसको स्कूल भेजने चाहते थे। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके बीस आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है, और इसी प्रकार से क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अब यहाँ से आपका स्टार्ट होता है पार्ट बी। देखिए फ्रेंड्स, पार्ट बी में पहले आपको मिलेगा पैसेज और इस पैसेज को पढ़ के उसको आपको आंसर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस पैसेज बड़ा सा पैसेज रहेगा, इसको आप पढ़िएगा ध्यान से। फिर आपको देखिए क्वेश्चन जो दिया है इसका मतलब आपको समझा देते हैं। कह रहा है कि whom, whom does the Statue of Liberty represent, यानी कि स्टैट्यू ऑफ लिबर्टी रिप्रेजेंट किसे करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्टैट्यू ऑफ लिबर्टी पढ़िएगा और देखिए कौन सा है, तो इसका लॉन्ग आंसर इसमें से लिख दीजिएगा। इसके अगल बगल का देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर जो लिखा जाता है ना इस पैराग्राफ का, तो इसके अगल बगल जो रहता है एक स्टैट्यू ऑफ लिबर्टी प्रेजेंट, तो पूरे लाइन ही आप लिख दीजिएगा। देखिए when a enter New York, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक लिख देंगे तो इसका आंसर सही हो जाएगा कि लिखेंगे when we enter New York harbour the first thing we see is the Statue of Liberty. तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसका लिख देंगे, पहले का आंसर आपका हो जाएगा, सही है, ठीक है। अब कह रहा है कि what is meant by the underline portion. Friends देखिए दूसरे का बी का है कि यहाँ पे जो अंडरलाइन किया गया है इसका अर्थ क्या है, यानी कि इसके बारे में आपको बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए इसका अर्थ लिखना रहेगा, तो यहाँ से इस लाइन को पूरा लिखिएगा। लिखने के बाद यहाँ से लेके आप यहाँ तक पूरा जहाँ फुल स्टॉप दिया होगा यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक इसका फुल स्टॉप तक लिख दीजिएगा। दूसरे का आंसर इसी पैराग्राफ से आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कि how did America Collect money to install the statue. Statue से जो मनी उसको अमेरिका को मिलता था, कैसे मिलता था? तो देखिए फ्रेंड्स, जो यहाँ पे आप पैराग्राफ में मनी खोजिएगा, देखिएगा अमेरिका कलेक्टेड मनी स्टेटू का देख लीजिएगा यहाँ पे कि कहाँ पे दिया है, और उसी को देखिए Statue of Liberty was gift from the people French, यहाँ से लेके जहाँ फुल स्टॉप दिया होगा वहाँ तक आप लिख दीजिए, पूरे लाइन उठा के लिख दीजिए फ्रेंड्स, आपका नंबर कटेगा नहीं, जैसे बता रहे हैं उसी प्रकार से लिखिएगा। इस लाइन को पकड़िएगा, देखिए इंस्टॉल स्टेटू कहाँ पे दिया है, तो देखिए Statue of Liberty was a gifted from the people of French, यहाँ से लेकर आप फुल स्टॉप जहाँ रहेगा लास्ट वाला वहाँ तक आप लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला वाला जो है कि which word in the passage means requested, requested का अर्थ क्या है फ्रेंड्स? तो देखिए रिक्वेस्टेड का अर्थ क्या है, तो यहाँ से आप रिक्वेस्टेड शब्द खोजिएगा, इस पैराग्राफ में कहाँ है, इस पैराग्राफ में जहाँ पर रिक्वेस्टेड आपको मिलेगा वो पूरे पैराग्राफ से वही लाइन उठा के पूरा लिख दीजिएगा, जिसका अर्थ वो हो जाएगा, ठीक है। तो आप पैराग्राफ वाले सवालों को इसी प्रकार से कीजिएगा, ठीक है, जैसे बताएं इसी प्रकार करेंगे तो आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल कैसे पूछा गया बोर्ड के एग्जाम में, राइटिंग पूछेगा। देखिए राइटिंग है राइट ए लेटर, अब लेटर लिखना है आपको your elder brother, your elder brother who lives in the Delhi, यानी दिल्ली में वो रहता था, sharing your feeling about how your miss him at home, यानी कि जो वो घर पे जो मिस कर रहा था उसके बारे में, उसका फीलिंग क्या था उसके बारे में आपको इसका यहाँ पे लेटर लिखना है ब्रदर को, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए एक लेटर ये जरूर आप कर लीजिएगा, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर चार नंबर का पूछेगा, तो इसको आप भूलिएगा मत फ्रेंड्स। आप इस लेटर को एक एप्लीकेशन दोनों में से किसी एक को ही आपको करना है, आर मतलब होता है, या चाहे आप इसको कीजिए चाहे इस वाले प्रश्न, प्रश्न को कीजिए। देखिए आपको एप्लीकेशन लिखना है to the principal of your school, अपने स्कूल में प्रिंसिपल को क्या लिखना है, एप्लीकेशन लिखना है किसके बारे में, complain that water tank in the school are not being clean regularly, जो स्कूल में आपका वाटर टैंक लगा है वो क्लीन नहीं है, उसके बारे में आपको प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखना है कि वो साफ़ सुथरा करवाया जाए, इसके बारे में आपको एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको एप्लीकेशन किस पे लिखना है और अपने भाई को लेटर किस बात के लिए लिखना है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स, अब अगला नंबर का सवाल देखते हैं कि आपके बोर्ड के एग्जाम में क्या आने वाला है। देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल बोर्ड के एग्जाम में पूछेगा कि write a report on the craft exhibition in your school in about. देखिए आपको अस्सी और सौ वर्ड्स में लिखना है, जहाँ पे हिंट्स दिया आपको हेडिंग इसी का बनाना है, वेन लिखना है पहले, फिर ये वाला हेडिंग बनाना है सेरेमनी के बारे में, फिर क्राफ्ट आइटम्स ये आपको हेडिंग बना के इसके बारे में लिखना है। कितने वर्डों में, अस्सी से सौ वर्ड्स होना चाहिए। यदि ये वाला नहीं आ रहा तो आप इसको देखिए क्या लिखा है यहाँ पे कि look at the picture given below, taking clues from it write an articles on advantage and disadvantage of internet. Internet के लाभ और हानि के बारे में लिखना इन कितने अबाउट अस्सी से सौ वर्ड्स में लिखना है। अब देखिए इंटरनेट है, इंटरनेट के बगल में जो ये ऑनलाइन शॉपिंग है, ठीक है, कम्युनिकेशन फोरम है, इन सब के जो हेडिंग यहाँ पे internet additional, cyber crime, online cruise, इन सभी जो हेडिंग दिया है इसको हेडिंग बना के इसके लाभ और हानि के बारे में एक एक लाइन लिखेंगे तो आपका 80 से 100 वर्ड्स हो जाएगा। इन दोनों में से किसी एक के बारे में इंटरनेट पे लिख दीजिए आप, चाहे यहाँ पे जो बोला है स्कूल, स्कूल में रिपोर्ट जो क्राफ्ट एग्जीबिशन दिया जाता है उसके बारे में आपको लिखना है। तो इन दोनों में से किसी एक के बारे में आपको 80 से 100 वर्ड्स में लिखना रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, जो आपका कितने नंबर में आएगा, 6 नंबर में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको आप ध्यान दीजिएगा, 6 नंबर में ये प्रश्न पूछेगा। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए आपके सामने अब ग्रामर पोर्शन आता है। देखिए फ्रेंड्स, ग्रामर को कैसे आप करेंगे। अब पहला आंसर है जो 2 नंबर का आपका रहेगा कि री-, rewrite the following sentence by changing into indirect speech. अब देखिए इसको इनडायरेक्ट में करना है, कैसे करेंगे। Kiran said to her mother please allow me to play. इसको आप यदि इनडायरेक्ट में करते हैं तो आपको 2 नंबर मिल जाएगा। देखिए इसको इनडायरेक्ट में करके आपको बता देते हैं यहीं पे। देखिए जैसे ये लिखा है, यहाँ पे लिखा है प्लीज़ ना, तो देखिए आप यहाँ पे लिखिएगा किरण, क्या लिखेंगे, किरण। सेट की जगह पर क्या, देखिए प्लीज़ जब रहता है तो सेट की जगह पर रिक्वेस्टेड आ जाता है। क्या आएगा friends, requested, Q U E S T E D, requested लिखेंगे। रिक्वेस्टेड, अब हर मदर है तो यहाँ पे हर मदर उसी तरह लिख लीजिए, हर मदर, हर मदर। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप क्या जोड़िएगा, जब रिक्वेस्टेड लगता है तो यहाँ पे टू लगा लीजिएगा। <clears throat> अब प्लीज के <clears throat> सॉरी दोस्तों, प्लीज को हटा के क्या करेंगे, अब यहाँ टू लगाएंगे। अब यहाँ से जो ये लिखा है इसको लिख लीजिए, अलाउ लिखिए, अलाउ। अब मी देखिए इसके अकॉर्डिंग आप सब्जेक्ट के अनुसार मी का, मी का चेंज होगा, तो यहाँ किरण है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मी के जगह पे हिम हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हिम लिख लीजिएगा। और टू प्ले है तो यहाँ पे टू प्ले लिख लीजिएगा। और यहाँ पे लास्ट में आप फुल स्टॉप दे दीजिएगा। ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट में चेंज हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आ गया होगा ये। इसका आंसर इस प्रकार लिखेंगे तो इसका 2 नंबर आपको पक्का मिलेगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है कि change the following into passive voice. अब पैसिव वॉइस में लिखना है आपको, ये आपका एक्टिव में दिया है, पैसिव में लिखना है। देखिए फ्रेंड्स अब आपको इसको लिखना है बी वाला, ये भी आपका कितने नंबर का, यदि इसको चेंज करते हैं तो 2 नंबर इस पर आपका पक्का है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है कि I know you very very well. अब इसको इनडायरेक्ट में लिखना, अ, अ, सॉरी दोस्तों, इसको एक्टिव पैसिव में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, जब पैसिव में लिखना होगा तो इसको लिखिएगा। देखिए इसका क्या करेंगे, जो ऑब्जेक्ट रहता है उसको सब्जेक्ट बनाइए, सब्जेक्ट बनाएंगे तो यू लिखेंगे पहले, यहाँ से यू लिखिए पहले। अब देखिए जो टेंस होता है इसके साथ अब क्या लगेगा, आर लगेगा। फिर देखिए आर लगने के बाद आपका ये किसका लगेगा, इसका थर्ड फॉर्म लगाता है, जो वर्ब रहता है उसका थर्ड फॉर्म। तो नो का थर्ड फॉर्म क्या होता है, नोन होता है, K N O W N, known हो जाएगा। अब वेरी वेल है तो वेरी वेल लिख लीजिए, वेरी ठीक है, वेल वेल, ठीक है। अब बच रहा है ये आई, तो आई को लास्ट में बाई, इस सब्जेक्ट को आप क्या बनाएंगे, ऑब्जेक्ट बना दीजिए बाई। तो आई का सब्जेक्ट क्या होता है, आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो मी होता है, तो यहाँ पर लास्ट में मी लगा देंगे, यहाँ पर फुल स्टॉप लगा दीजिएगा। देखिए इस तरह लिखेंगे you are known very well by me लिखेंगे, ठीक है। तो ये इसका बन जाएगा आपका पैसिव वॉइस, और ये दो नंबर का पूछेगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपका है पंक्चुएशन लिखना। देखिए पंक्चुएशन द फॉलोइंग, इसी लाइन को सेम टू सेम लिखना है, लेकिन आपको किन बातों का ध्यान देना है कि कामा और कैसे कहाँ पे फुल स्टॉप लगेगा इसका ध्यान देना, और सब शब्द यही रहेगा। देखिए लिखा है the gardener said to me, जब सेड टू मी आता है तो देखिए फ्रेंड्स इसका मतलब ये हो जाता है कि आपका क्या है, नरेशन के रूप में है, ठीक है, डायरेक्ट स्पीच है। तो देखिए फ्रेंड्स इसको लिखना रहेगा तो आपका कौन सा है, सी वाला है, क्या है पंक्चुएशन द फॉलोइंग। तो देखिए यहाँ पे पहला जो अक्षर होता है कैपिटल में होता है, तो लिखिएगा द, द। अब गार्डनर है तो गार्डनर लिख लीजिए, गार्ड गार्डनर लिख लेंगे। अब सेड टू मी है तो सेड टू मी ही रहेगा, ठीक है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगा, सेड टू मी। अब यहाँ पे देखिए फिर एक कामा ऐसे लगाइए और डबल कामा ऊपर लगा लीजिएगा, ठीक है, सेड टू मी कामा लगा लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कामा लगे, यहाँ पे कामा लगे। अब डू है तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, इसको कैपिटल में लिखिएगा, डू लिख लीजिएगा। फिर जैसे लिखा है do not touch, T O U C H, touch the flowers, यहाँ पे लिखेंगे द फ्लावर्स, ठीक है, F L O W E R S, ठीक है, फ्लावर्स है। और यहाँ फुल स्टॉप लगा के इस तरह कामा से बंद कर दीजिएगा, ठीक है। समझ में आ गया फ्रेंड्स। तो इस तरह पंक्चुएशन को करना है, यदि इसको भी करेंगे तो आपका दो नंबर पक्का हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका अगला जो सवाल पूछेगा, translate the following into English, जो ये हिंदी में दिया रहेगा इसको आपको english में करना रहेगा, ठीक है, आप इसको कर लीजिएगा। देखिए अब अगला नंबर का सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में कैसे पूछेगा, answer the following question in about thirty four या तीस से चालीस वर्ड में इसका आंसर लिखना है। ये आपके बुक का है, आप इस लेसन को पढ़े होंगे तो आप लिख सकते हैं कि mention variety varieties of bread that are in essential part of celebration in Goa, या इसका आंसर दीजिए, या इसके नीचे ये है who was Anne Frank, where did she write her diary, ठीक है, इसके बारे में लिखिए, आप अपने बुक में पढ़े होंगे, इसका आंसर आप वहाँ से लिखिएगा। बी वाला है कि how did Valli save money for the bus ticket, ठीक है, इसका आंसर आपको देना है तीस से चालीस वर्ड में। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं जो आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछेगा। देखिए अगला है, चाहे उस प्रश्न को कीजिए चाहे इस, इस वाले के, why was Lencho angry with the post office employees, ठीक है, या इसका आंसर दीजिए या आपके बुक का है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे छठवां नंबर का है कि answer any one of the following in about sixty word, यानी साठ वर्ड में इसका आंसर देना है कि what lesson did Kisa Gautami learn in the end, आपकी बुक का है, ठीक है, आप पढ़े होंगे इसको। How did Mandela's ideas of the freedom change with age and experience, माने कि आपको कितने वर्ड में लेना है, 60 वर्ड में, तो आपको कितना नंबर मिलेगा, इसको 4 नंबर मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला नंबर का जो सवाल पूछेगा, क्या पूछेगा कि mention of few difference between a tiger in the zoo and a tiger in the jungle. आपको कितने वर्डों में लिखना है, 60 वर्ड में, ये अरे सॉरी दोस्तों 40 वर्ड में लिखना है। ये 40 वर्ड में लिखेंगे तो आपको कितने नंबर मिलेगा, 3 नंबर इस पर मिलेगा। किस पे लिखना है कि a tiger in the zoo के बारे में लिखना है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक write 4 lines of any, देखिए फ्रेंड्स इसको तो आप याद करके जाइएगा, इस चाहे इसको कीजिएगा आप, ठीक है, या आप इस पर एक क्या है पोएम लिखिएगा। कितने लाइन का, 4 लाइन का। कितने लिखना है, 4 लाइन का, और उस पोएम को लिखना है जो आपकी इस बुक में, अ, इस प्रश्न पत्र में दिया नहीं है उसी को लिखना है आपको, ठीक है। जो प्रश्न पत्र में न दिया उसी के बारे में लिखना है, तो आपको इस पर 3 नंबर मिलेगा, चाहे इसको कीजिए चाहे इस वाले प्रश्न को आप कीजिएगा। आपके सामने अगला नंबर का 8वां नंबर का है कि write the central idea of any one of the following poem. Central idea लिखना है 40 से 50 वर्ड्स में, और किसका लिखना है, सिर्फ write the central idea of any one, यानी कि इन तीनों में से किसी एक का आंसर देना है कि फायर एंड आइस के बारे में लिखिए या द ट्रीज के बारे में या एनिमल्स के बारे में, इस पर सेंट्रल आइडिया आपको लिखना है। इन तीनों में से किसी एक का जवाब देंगे और 40 से 50 वर्ड्स में ही देना है आपको, तो इसका मतलब इसमें 3 नंबर आपको मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि answer any one of the following in about 30 से 40 वर्ड्स में, यानी किसी दो यहाँ पे दिया है, दो में से किसी एक का ही आंसर यहाँ पे देना है आपको कि what did the doctor do to cure Tricki, Tricki के बारे में ये आपके बुक का है, पढ़े होंगे आप। What did Griffin want to prove, could the could the could he do that. तो इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर देना है आपको, 3 नंबर इस पर भी मिलेगा। आपका अगला है कि answer any one of the following in about 60 word, 60 words में देना है किसी एक का। देखिए एनी वन जहाँ लिखा रहेगा तो इसका मतलब दो में से एक करना है, जिसके लिए आपको 4 नंबर मिलेगा। What could have happened if Matilda had not lost the necklace, ठीक है, इसका आंसर दीजिए या आप इसका दीजिए। Suppose you are Bholi and how you are a teacher, write about your family, your childhood and your present. तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका टोटल पेपर था और इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में पेपर आने वाला है और इसी पैटर्न पे आएगा जैसा बताए हैं आपको फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।